हेलो एड वेलकम फ्रेंड में नामें जावेद आप देख रहे हैं हेल्फुल लास्टा यूट्यूब चैनल दोस्तो आई आर्सेटीसी ने बंसोईदा को फिर से स्टार्ट करने का फैसला किया है आई आर्सेटीसी से रिलेटेट तील लेटेस्ट अपडेट आपके सामने मैं लेकर आ गया हूँ तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखेगा आपके लिए काफी जादा हिल्फुल होगा आगे बलने से पहले प्यार बहर रिक्वेस्ट अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक और इसे ही हर्फुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्क्राइब जरूर कर लिजेगा दोस्तों सबसे पहला अपडेट मैं आपको बता देता हूँ किराय से रिलेटेड है इंडियान रेलवे ने जो फैसला किया है कि जीरो नंबर हटा दिया जाएगा इस्पेचल ट्रेनों से यानि कि सभी सामान ट्रेने चलना स्टार्ट हो जाएंगी बहुत जल्दी तो आपको बता दू जिन लोगों ने टिकट अल्रेडी बुक कर रखा है तो उन लोगों को कोई भी रियायत नहीं मिलने वाली है कोई भी डिसकाउंट या पैसे वापस नहीं होने वाले है ये इंडियान रेलवे ने साफ कह दिया है साथी साथ आपको बता दू IRCTC ने फैसला किया है कि अब पैंट्री कार वाली ट्रेनों में फिर से खाना स्टार्ट कर देगी IRCTC जैसे कि पका हुआ खाना मिलता था पहले की तरह वो अब मिलने लगेगा लेकिन कुछ सेलेक्टे ट्रेन है जिसके अंदर अब ये खाना मिलना स्टार्ट हो जाएगा तो इन ट्रेनों के बारे में आपको बता देता हूँ उसमें शताबदी है गतिमान एक्सप्रेस है राजधानी है वद्ने भारत एक्सप्रेस है और साथी साथ आपको तीसरा अपडेट भी बता देता हूँ यात्रियों की सुईधा के मद्दे नजर मुंबई सेंट्रल और भागलपुर के बीच वीकली रिजर्व स्पेचल ट्रेन चलाने का फैसला किया गया है इस ट्रेन की शुरुआ 27 नॉंबर से की जानी है इस ट्रेन के संचाला से महाराथ, गुजरात, मद्दप्रदेश, राजस्तान, उत्तरप्रदेश और बिहार के यात्रियों को काफी ज़्यादा सुईधा मिलने वाली है इस ट्रेन को वीकली चलाया जाएगा ये भी आपको बता दू, तो 27 नॉंबर से ये ट्रेन स्टार्ट हो रही है दोस्तों तीनों लेटिस ट्रेट आपको कैसे लगे कमेंट बॉक में ज़रू बताईएगा अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को स्ट्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ तैंक यू सो मच पर वाचिंग